नमस्कार दोस्तों, CEC के इस लाइव Edusat लेक्चर में आप सभी का स्वागत है। मित्रों, बताना चाहेंगे कि हम एक बार फिर से आपके लिए आपकी विशेष श्रृंखला जिसका नाम है लर्न Sanskrit बी मॉडर्न एक बार फिर से लेकर आए हैं। ये पंद्रहवा अध्याय है और इस अध्याय के माध्यम से एक बार फिर हम Sanskrit व्याकरण बोलचाल में सम्मिलित होने वाले, शामिल होने वाले उन शब्दों को आज फिर से शामिल करेंगे अपने इस लाइव Edusat लेक्चर के माध्यम से। एक कहानी जिसके माध्यम से हम आ, Sanskrit शब्दावली और आ, Sanskrit जो सेंटेंसेस होते हैं उनको समझ पाते हैं कि किस तरीके से आ, उनकी रूपरेखा होती है, किस प्रकार उन्हें बनाया जाता है। और फिर अंत में भगवत गीता से आप सभी के लिए एक श्लोक आज के इस लाइव Edusat लेक्चर में शामिल होगा। तो मित्रों, बताना चाहेंगे कि इस लाइव सेशन के लिए एक बार फिर से हमारे साथ हमारे स्टूडियो में मौजूद हैं डॉक्टर बलदेव आनंद सागर। डॉक्टर बलदेव आनंद सागर Sanskrit समाचार प्रसारक हैं और नित्य प्रति Sanskrit भाषा को लोकप्रिय बनाने के लिए ये कोशिश कर रहे हैं और हम यही उम्मीद करते हैं कि इनके द्वारा आयोजित यानी कि इनके द्वारा दिए हुए जितने भी लेक्चर्स आप देख पाते हैं, हम उम्मीद करते हैं कि आप इन सभी लेक्चर से लाभान्वित हो रहे होंगे। तो मित्रों, तहे दिल से स्वागत करते हैं Dr. Baldevanand Sagar का। डॉक्टर सागर, आपका स्वागत है।
साधुवादाः गीतिका महाभागा। मित्राणि, यथा गीतिका महाभागया उक्तम्, अस्माकम् अयं विनम्रप्रयासः यत् एतेषां सर्वेषां पाठानां माध्यमेन वयं संस्कृतं जीवने अवतारयितुं व्यावहारिकरूपेण प्रयोक्तुं प्रयतामहे। तस्यां दिशि एव अयं प्रयासः। साम्प्रतम् अस्यां शृङ्खलायां संस्कृतं पठ आधुनिको भव लर्न Sanskrit बी मॉडर्न इत्यत्र पञ्चदशम् इदं व्याख्यानम्। आगच्छन्तु, सर्वेषाम् अत्र स्वागतं। नमस्कारपूर्वकम् अहम् अग्रे सरामि। सर्वप्रथमं व्याकरणं। व्याकरणे अस्माभिः पूर्वम् अचसन्धिः इति दृष्टः। अचसन्धे अनेके भेदाः तेपि दृष्टाः अस्माभिः। अचसन्धि के बहुत सारे भेद हैं, उनको हमने देखा। गुण संधि, वृद्धि संधि, दीर्घ संधि, यण संधि, अयादि संधि, पूर्वरूप, पररूप, प्लुत, प्रगृह्य, प्रकृति भाव, ये सब आपने अगर पिछले व्याख्यान देखे होंगे तो ये सब उसमें हमने इसकी व्याख्या की है उदाहरणों के साथ। और इनको प्रयोग में लाने के लिए बोलचाल में या लेखन में या पठन में, तो ये आप थोड़ा अभ्यास करेंगे। सरलम संस्कृतम अनुभविष्यन्ति अत्र भवन्तो भवन्तः। सांप्रतम अद्य वयं हलसन्धिम् अध्येष्यामः। हल संधि का हम अध्ययन करेंगे। हल का मैंने बताया था प्रत्याहार, जो चौदह सूत्र है उसमें से पांचवें सूत्र हयवरट से लेकर आगे हल तक जितने व्यंजन है, यानी कंजुगेशंस ऑफ कॉन्सोनेंट, व्यंजन संधि। व्यंजन संधि में क्या होगा कि व्यंजन के साथ अगर आगे स्वर आता है, यानी अच आता है, या व्यंजन के साथ व्यंजन आता है, तो जो संधि होती है उसको व्यंजन संधि कहा जाता है। ये आप समझ गए होंगे। और ये कितने प्रकार की होती है, तो केवल आपके ज्ञान के लिए और स्मरण के लिए मैं केवल एक बार पाठ कर देता हूं आपके सामने स्क्रीन पे। श्चुत्व, ष्टुत्व, जश्त्व, चर्त्व, अनुस्वार, परसवर्ण, लत्व, छत्व, च का आगम, अनुनासिक वर्णों का आगम, र का लोप और पूर्व स्वर का दीर्घत्व, षत्व विधान, अणत्व विधान इत्यादि। ये सब जो मैंने कहा वो टेक्निकल टर्म्स है, पारिभाषिक शब्दावली है। तो उसमें सबसे पहले आज हम श्चुत्व के बारे में, ये जो हल संधि है इसके बारे में देखेंगे। इसके लिए अष्टाध्यायी का सूत्र है आठवें अध्याय के चौथे पाद का चालीसवां सूत्र। सूत्र आपके सामने है, स्तोह श्चुना श्चुहु। अब चूंकि इसमें सब व्यंजन है तो व्यंजन को उस दृष्टि से हमको देखना होगा। सूत्र की व्याख्या से पहले मैं आपके सामने स्तोह श्चुना श्चुहु ये जो शब्द है एक एक, जैसे स्तोह है, श्चुना है और श्चु है, ये क्या है ये रख दो, आप समझ गए होंगे। स और त है माने सकार और तकार, लेकिन त में उ है, स्तु हो गया। और उसको षष्ठी एक वचन में जैसे शंभु का शंभो हो या गुरु का गुरो हो या प्रभु का प्रभो हो या भानु का भानो हो बनता था, वैसे स्तु का स्तोह बन गया, माने सकार को और तकार को, लेकिन तकार अकेला नहीं है, तू है। तू का मतलब त वर्ग मिले। हम आपने देखा होगा पिछले व्याख्यानों में कु चू टू तू पु, ये पांच मैंने आपको वर्ग रखे थे। कु माने क वर्ग यानी क ख ग घ ङ, चू माने च वर्ग च छ ज झ ञ, और टू माने ट वर्ग ट ठ ड ढ ण, और तू माने त वर्ग त थ द ध न, और पु माने प वर्ग प फ ब भ म। अब इसकी खास विशेषता यह है कि क वर्ग किया माने ये पांचों वर्ण गले से उच्चारित होंगे। क ख ग घ ङ, ग गले से भी और नेजल नासिका से भी। इसी तरह चू माने च वर्ग, ये सब तालु से उच्चारित होंगे। च छ ज झ ञ, य तालु से और नासिका से। टू ये मूर्धा से, पहले जिसको बोलते जीभ ऊंचे होकर तालु को टच करेगी। ट ठ ड ढ अणा, अणा में मूर्धा भी है और नेजल है, यानी लास्ट वाले सब नेजल है।
और त ये दंत्य है, यानी कि दांत को जीभ जब तक छुए ना तब तक ये सही उच्चारण नहीं होगा। त, थ, द, ध, न, न ये दांत को भी छुएंगे और नेजल है। और प ये ओष्ठ है, माने होठ आपके बंद होंगे तभी ये वर्ग के पांचों व्यंजन उच्चारित कर पाएंगे। प, फ, ब, भ, म, म अनुनासिक भी और अपना ओष्ठ भी। तो ये कु, चू, टू, तू, पु, ये पांच वर्ग है। तो यहां जो तू है ये बोध कराता है त, थ, द, ध, न, ये पांच व्यंजन का और सकार का। स्तोह माने सकार और त वर्ग को चुना माने शकार, ये शकार तालव्य है, और चू माने च वर्ग, छ छ ज ज ञ, और इसका रूप अगेन शंभुना, गुरुणा, भानुना, तृतीय एक वचन, तो श्चु का तृतीय एक वचन श्चुना बन गया। स्तोह माने सकार और त वर्ग को शकार और च वर्ग होता है श्चुहु, संयोग होने पर, श्चु के साथ संयोग होने पर श्चु माने शकार और च वर्ग होता है। ये केवल अष्टाध्यायी का जो सूत्र है उसकी मैंने आपको सरल शब्दों में व्याख्या की कि कितना ये टेक्निकल है। इसलिए बार-बार जो कहा जाता है कि कंप्यूटर के लिए ये उपयुक्त भाषा है, पाणिनि जी ने केवल स्तोश्चुनाश्चु में इतना अर्थ, फिर आगे के जितने सूत्र है, यानी आठवें अध्याय के चौथे पाद का चालीसवां सूत्र है, तो दूसरे पाद का और आगे आने वाले पादों में, सूत्रों में कैसे इसकी अनुवृत्ति जाती है, जिसको अध्याहार कहा, ये सब पारिभाषिक और अध्ययन और अभ्यास का विषय है। आप केवल इतना समझेंगे सूत्र की व्याख्या के रूप में, सकार या त वर्ग का शकार या च वर्ग के साथ योग होने पर तृतीय एक वचन में आगे या पीछे कोई भी हो, आगे पीछे मतलब स श माने दंत्य स और श तालव्य श में और त वर्ग च वर्ग में परिवर्तित हो जाता है। ये व्याख्या है। अब हम उदाहरण से इसको समझते हैं, आपके लिए सरल हो जाएगा। उदाहरणानि, पहला उदाहरण लेते हैं, मनश्चलति। अब सरल Sanskrit, यदा वयं सरलं संस्कृतं भाषामहे तदा शब्दानां मध्ये संधि नैव भवति, येन अर्थावगमने सारल्यं भवति। मनः चलति एवं भवति, संधि नहीं है तो हम वाक्य बोलेंगे मनः चलती, माने मन बहुत चंचल है या चल रहा है या बहुत गति कर रहा है, मनः चलति। लेकिन अगर हम संधि करना चाहे तो इसकी संधि हो जाएगी मनश्चलति। कैसे? तो मनस जमा चलति, मनस का जो स है और चलती का जो च है, मनस आगे ये स, क्योंकि विसर्ग को रू होता, रू को र को स होता है। क्षमा करेंगे, पहले जो सुप विभक्तिया में स होता है, उसके बाद में रू, र को उ और इस तरह से दूसरे, लेकिन यहां मनस जो है ये सकारांत शब्द है और आगे चलती है, तो च की वजह से सकार को जो दंत शकार है उसको तालव्य शकार हो जाएगा, संधि होगी मनश्चलती। लाल रंग में इसलिए मैंने किया जिससे कि आपको समझने में आसानी होगी। सकार और के साथ संयोग हुआ चकार का, माने स्तोश्चुनाश्चु, तो उस सकार को दंत सकार को तालव्य शकार हो गया, रूप बना मनश्चलती। दूसरा उदाहरण देखिए, रामशेते, राम सोते हैं, इसका सीधा अर्थ। तो मैं बोलने में यदा हम संभाषणम करोमि रामः शेते ऐसे बोल दिया, लेकिन संयुक्त करके अगर मैं लिखता हूं या बोलता हूं तो रामः प्रथमा एक वचन का रूप है, उसमें जो सुप आया उसका स और शेते में जो आगे दंत श धातु है सोता है, उसका जब संयोग होगा तो राम के सुप विभक्ति का विसर्ग को रू, रू को स, स को दंत श को तालव्य श हो जाएगा, राम शेते ऐसा रूप बनेगा। तो ये आपकी व्यंजन संधि के दो स्तोश्चुना सूत्र से उदाहरण दिए। थोड़े उदाहरण और देख लेते हैं जिससे आपको और स्पष्ट हो जाएगा। आइए देखिए, त वर्ग को च वर्ग कैसे होगा। कुछ शब्द जो हिंदी में या क्षेत्रीय भाषा में भी हम प्रयोग करते हैं, आप बार बार प्रयोग करते होंगे, सच्चरित्रम या सच्चरित्र हिंदी में प्रयोग करते हैं, शरश्चंद्र नाम होता है, उच्चारण बार बार आप प्रयोग करते हैं। और आगे का शब्द है याचियां, याचियां ध्यान रखेंगे, याचिया शब्द का महाकवि कालिदास ने प्रयोग किया है मेघदूत में, याच्या मोघा वरम अधिगुणे नाध में लब्ध कामा। मैं बाद में इसकी व्याख्या करूंगा, पहले आइए देखते हैं सच्चरित्रम। तो शब्द है सत और आगे है चरित्रम, तो जो त वर्ग है स्तोश्चुनाश्चु सूत्र आएगा, वो कहेगा यहां तकार है और उसके बाद चरित्रम का च है वो च वर्ग है, तो त वर्ग और च वर्ग ये दोनों का जब संयोग होगा तो त वर्ग को च वर्ग हो जाएगा। तो आगे लाल रंग में आप देखिए सच्चरित्रम, यानी सत के त को च हो गया है, तो आप संयुक्त जब लिखेंगे तो सच्चरित्रम लिखेंगे। ये है इस भाषा की पूर्णता, यानी प्रत्येक ध्वनि, प्रत्येक वर्ण, स्वर या व्यंजन, वो क्यों ऐसा है उसका कारण है, उसका नियम है, उसका अनुशासन है। कोई सत चरित्र ऐसे बोल दे उसमें कोई बात नहीं, लेकिन लिखने में सत अलग लिखे, चरित्र अलग लिखे, फिर कहें हमने ठीक लिखा है, व्याकरण की दृष्टि से ठीक नहीं है। सत चरित्र ही आपको लिखना पड़ेगा और बोलना पड़ेगा, तब उसको शुद्ध माना जाएगा। बोलचाल की भाषा में, बोली में तो कोई बात नहीं है।
इसी तरह से शरद चंद्र माने शरद ऋतु का चांद, तो शरत जमा चंद्र, त वर्ग, शरत का त, त वर्ग में आ गया, आगे चंद्र का च, च वर्ग का च है, पहला अक्षर है, तो शरत के त को स्तोश्चुनाश्चु सूत्र विधान करेगा कि त को च हो जाए और शब्द बनेगा शरत चंद्र। ये व्यंजन संधि का आपका अगला रूप है। अगला शब्द उच्चारणम, उत जमा चारणम। अब आपको मैंने बहुत बार बताया है, आप स्वयं भी समझ गए होंगे कि उत जो है वो उपसर्ग है। प्र पर अपसम अनु औ निस निर दुस दुर वी आंग नी अधि अपि उत, ये उत है। उन्नति, उद्गमन, उद्वमन, यानी उत ये प्रीफिक्स है और चर धातु से चारणम बनेगा। कैसे आगे रूप बनेंगे, ल्यूट होके अन होके चारणम, वो अलग बात है। उत जमा चारणम, तो ये जो त है और चारणम का च है, च वर्ग आगे है, त वर्ग पहले है, तो त च बन जाएगा, शुद्ध शब्द बनेगा उच्चारणम। आज तक आप उच्चारणम बोलते रहे, अब आपको समझ में आएगा कि त जो है उत का त च क्यों बनता है, क्योंकि स्तोश्चुनाश्चु सूत्र व्यंजन संधि में आदेश करेगा। त वर्ग और च वर्ग जब मिलेंगे तो पहले वाला जो त वर्ग है उसको च वर्ग का मतलब च हो जाएगा। अब आगे और एक खेल है वो मैं आपको बताऊंगा, आनंद आएगा आपको, लेकिन पहले शब्द लेते हैं याच्या। याच्या में या जो नेजल है साउंड च वर्ग का, मैंने जैसे क ख ग घ ङ आपको बताया, तो उसमें ग या अण न म, और ये सूत्र है यमगणनम, माहेश्वर सूत्र है, ये सब अनुनासिक और अपने वर्ग के एक एक का प्रतिनिधित्व करते हैं। तो यह है वो न है एक्चुअली प्रत्यय। आगे आप विच्छेद में देखिए, याच जमा ना, तो याच धातु याचते याचेते याचन्ते मांगता है, तो उस अर्थ में नाउन में संज्ञा बनाने के अर्थ में मांग, डिमांड, मांगना, वो याच्या शब्द बनेगा। तो वो जो च है याच का च, वो आगे ना है जो त वर्ग का है, तथधर न, ना जो है वो त वर्ग का वर्ण है और च वर्ग आगे है, माने आगे पीछे कहीं भी कोई भी हो सकता है। तो त वर्ग आगे है, च वर्ग आगे है और त वर्ग पीछे है, तो च वर्ग की वजह से ना को जो त वर्ग है उसको च वर्ग हो जाएगा। स्तोश्चुनाश्चु, तो याच्या, न को य हो गया, न त वर्ग में था, तद धन न, उसको च वर्ग का च छ ज य हो गया, तो याच्या शब्द बनेगा। याच्या मोघा वरम अधिम गुणे नाध में लब्ध कामा। जब मेघदूत में कालिदास मेघ को संदेश देते हुए यक्ष से कहलवाते हैं कि हे मेघ, मैं तुमसे इसलिए प्रार्थना करता हूं कि मेरी पत्नी के पास मुझ विरही का संदेश ले जाओ, क्योंकि बड़ों से मांगना अच्छी बात है। याच्या मोघा, मोघा माने व्यर्थ, बड़ों से मांगने पर वो मांग पूरी ना हो तब भी कोई बात नहीं है। याच्या मोघा वरम, अधिगुणे, जो गुणवान व्यक्ति है, जो गुणी व्यक्ति है, जो संपन्न समृद्ध व्यक्ति है, उससे मांगना और वो मांग पूरी ना हो तब भी ठीक है। वरम नाधमे लब्ध कामा, लेकिन अधम व्यक्ति के पास मांगना ठीक नहीं है। यद्यपि वो लब्ध काम माने पूरी कर दे हमारी बात, फिर भी अधम व्यक्ति से नहीं मांगना चाहिए, गुणी व्यक्ति से मांग करनी चाहिए। ये महाकवि कालिदास की बात है। और इसी बात को हमारे लोक कवि कवि गंग कहते हैं, मांगना बहुत बुरा है। तारों के तेज में चांद छुपे नाही, सूरज छुपे नाही, बादल छायो। इसमें तो उन्होंने कर्म की बात कही है, लेकिन सबसे बुरो मांगनो, एक सबसे बुरो मांगनो। कवि गंग कहे सुनो शाह अकबर, एक सबसे बुरो मांगनो। तो इस प्रकार से महाकवि कालिदास या कवि गंग या कितने भी आ, हमारे जो नीति शतक के भर्तृहरि है वो भी कहते हैं, पत्रम नैव यदा करीरविटपे दोषो वसन्तस्य किम्। नो लोकोप्यवलोकते यदि दिवा सूर्यस्य किम दूषणम। ये हम पहले पढ़ चुके हैं। इसी तरह से कर्म की बात और भाग्य की बात उन्होंने कही है। लेकिन मांगने की बात जहां आती है तो वो कहते हैं, हे चातक, रे रे चातक सावधान मनसा मित्रक्षणम श्रूयताम। हे मित्र, हे चातक, सुनो मेरी बात सुनो। तुम बार बार पीयू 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 करके जो मेघ से पानी चाहते हो, रे रे चातक सावधान मनसा, बहुत सरल भाषा में है, आप केवल पाठ करेंगे, सुनेंगे, आपको समझ में आ जाएगा। काव्य का आनंद भी और Sanskrit का आनंद भी। रे रे चातक सावधान मनसा मित्रक्षणम श्रूयताम अंभोदा बहवो वसन्ति गगने सर्वेपि नैतादृशा। अंबोदा, अंबोदा बादल, अंब माने जल को देने वाले, अंबोदा बादल बहवो वसंती गगने, आसमान में बहुत सारे बादल है। सर्वे नैतादृशा, सब बराबर नहीं होते हैं। केचिद वृष्टिभिरार्द्रयन्ति वसुधाम, इसमें कुछ बादल ऐसे होते हैं जो वृष्टि करके वसुधा को आर्द्र बना देते हैं, खूब पानी पिला देते, तृप्त कर देते। केचिद वृष्टिभिरार्द्रयन्ति वसुधाम गर्जन्ति केचिद वृथा, और कुछ केवल गर्जना करते हैं, बड़ी बड़ी बातें करते, गर्जना करके चले जाते हैं, बरसते नहीं हैं। जो गरजते हैं वो बरसते नहीं हैं। यम यम, अब अंतिम पंक्ति में वो उपदेश देते हैं जिसको अर्थांतर न्यास अलंकार के रूप में Sanskrit साहित्य में जाना जाता है। यम यम पश्यसि तस्य तस्य पुरतः मा ब्रूहि दीनम वचः। इसलिए जिस जिसके सामने यम यम पश्यसि, जिसको जिसको तुम देखते हो, मां ब्रूहि, मत बोलो, दीनम वचः, दीन वचन कि पानी दो पानी दो, सबके सामने मांग मत करो, क्योंकि सब देने वाले नहीं होते हैं। तो इस तरह से महान जो चेतनाएं हैं, कवि लोग हैं, जो पारदृष्वा है, उन्होंने इस सनातन सत्य को अपनी अपनी भाषा में रखा है। तो Sanskrit साहित्य में भी इस तरह से महाकवि कालिदास ने याच्ञा शब्द का प्रयोग किया है। Sanskrit के बहुत सारे छात्र याच्ञा को यांचा बोलते हैं, माने या को पहले बोलते, च को बाद में बोलते हैं। उनको अपना उच्चारण शुद्ध करने के लिए याच्ञा ये शब्दों का प्रयोग करना चाहिए। आइए आगे बढ़ते हैं। ष्टुत्व की बात हम करते हैं। ये दूसरी व्यंजन संधि, श्चुत्व एक पूरा हो गया प्रकरण, दूसरा है ष्टुत्व और सूत्र है ष्टुना ष्टुहु, आठवें अध्याय के चौथे पाद का इकतालीसवां सूत्र। ष्टुना ष्टु माने शकार, मूर्धन्य शकार, और टू माने ट वर्ग, ट ठ ड ढ न, याने सकार या तकार अगर शकार या टकार के साथ ष्टुना, आप पहले देखिए उन्होंने स्तोश्चुनाश्चु बोला था, तो स्तो अनुवृत्ति यहां आ जाएगी, ष्टुनाष्टु कह दिया, माने शकार ट वर्ग के साथ सकार त वर्ग कहां से आया, ऊपर वाले सूत्र से आया, उसकी अनुवृत्ति हो गई। संयोग होता है तो उसको शकार और टकार होगा है, होता होगा। सूत्र की व्याख्या देखिए, सकार या तकार का यदि शकार या ट वर्ग के साथ, तो त वर्ग हमको बोलना पड़ेगा, सकार या त वर्ग माने ट ठ ड ढ न और तथ द ध न, तो योग होने पर वो आगे पीछे कैसे भी मिलेंगे, स श में माने दंत्य स मूर्धन्य श में हो जाएगा और त वर्ग ट वर्ग में परिवर्तित हो जाता है। आइए उदाहरण देखते हैं। पहला शब्द, अब ये सारे शब्द इन शब्दों से आप परिचित है। यज्ञ, राज्ञ, सज्जनः, ये तीनों शब्द कैसे ये ष्टुना ष्टु यहां आएगा और संधि करेगा। ये शब्द जब हम व्याकरण में बनाएंगे तब ये सूत्र वहां आएंगे। जैसे यज धातु है, यजते माने यज्ञ करता है, यजन करता है, चार अर्थ में यज आता है, संगतिकरण में, यज्ञ करने के अर्थ में। तो वो यज का जो ज है वो क्या है? च वर्ग है। और आगे न प्रत्यय है, न किसका है? त थ द ध न त वर्ग का है। तो च वर्ग और त वर्ग का संयोग हुआ तो उसकी वजह से जो ज है वो क्या हो जाएगा? य हो जाएगा, यानी च वर्ग हो जाएगा, च छ ज ज य। और य इस तरह से उच्चारण जो लोग करते हैं वो इसलिए कि संधि में पहले वहां ज है वो य हो गया है और आगे ना है, तो यज्ञ, ये यज्ञ वैसे बोलते हैं, ग की ध्वनि आती है। और रामचरितमानस में तो बार बार यज्ञ, याग इस तरह से शब्द बोलचाल में भी सरलीकृत करने के लिए या मुख सुख के लिए, लेकिन यज्ञ या यज्ञ दोनों तरह का उच्चारण आप कर सकते हैं व्याकरण की दृष्टि से। दूसरा शब्द है राज्ञः, राज आगे न। अब ये राज और न मैंने इसलिए किया कि शब्द तो राजन है और राजन शब्द का हम रूप चलाएंगे नकारांत पुल्लिंगा, तो राजा राजानो राजानः इस तरह से चलेगा। उसका पंचमी और षष्ठी एक वचन में रूप बनेगा राज्ञः। तो तब राजन में अन चला जाता है और राज रहता है और न प्रत्यय है। तो ज और न जैसे यज्ञ था इसी तरह से ज और न, च वर्ग का ज है और त वर्ग का न है, तो च वर्ग त वर्ग के संयोग से पूर्व में जो च वर्ग है उसको त वर्ग होगा। पूर्व जो ज च वर्ग का है और ये न है उसको आप आ, मुझे क्षमा करेंगे य हो जाएगा। और ज और य का संयोग होने पर राज्ञः और यज्ञ में भी इसी तरह से ज और न को य हो जाएगा तो यज्ञ और राज्ञः बनेगा। सज्जन तीसरा उदाहरण है, सत जमा जनः। सत में त है जो कि त वर्ग का है और आगे जनः माने अब त वर्ग पहले है और च वर्ग बाद में है, तो त को च वर्ग यानी ज हो जाएगा सज्जनः। आपने प्रयोग किया होगा सज्जन, तो सत और जनः का सज्जनः, इसमें आपका ष्टुनाष्टु सूत्र आएगा और त को ज कर देगा। किंतु ये एक जो विधायक सूत्र है यानी विधेय सूत्र जो विधान करने वाले हैं उनके अपवाद सूत्र भी है। केवल दिख, दिखाने के लिए और बताने के लिए एक दो सूत्र मैंने लिए हैं। अपवाद है एक शात करके, वो आठवें अध्याय के चौथे पाद का चवालीसवां सूत्र है। वो शात का मतलब शकार परे रहते या शकार से परे त वर्ग रहते शकार को कोई परिवर्तन नहीं होगा शात करके।
और शकार प्रश धातु प्र उपसर्ग पूर्वक श है और आगे न प्रत्यय है, प्रश्न बनेगा। यहां शकार को या नकार त वर्ग को या नहीं हुआ, प्रश्न नहीं तो प्रश्न बन जाता याचना की तरह। लेकिन शात के कारण शकार के बाद अगर त वर्ग आता है तो उसमें अपवाद आया निषेध। लेकिन नकार आपको यहां नहीं दिखाई दिया, आगे मैं अभी दूसरा एक सूत्र बताता हूं, उसमें नकार है जो आगे पीछे है। अब और उदाहरण हम देखते हैं, हरिष्टीकते। हरिस, हरि शब्द है, सुप विभक्ति का स है और टीकते माने टीका करते हैं, व्याख्यान करते हैं, कमेंट्री करते हैं, उस अर्थ में टीकते, टीकेते, टीकमते रूप चलता है। तो हरि टीका करते हैं, समीक्षा करते हैं। तो जो हरीश का स, जो दंत स है और ट जो ट वर्ग का है, उसके कारण सकार को मूर्धन्य श हो गया, हरीश टीकते। और ल वर्ग को, त वर्ग को ट वर्ग कैसे होगा? तत् टीका, तत् जमा टीका है तो त वर्ग का त और ट के कारण त भी ट हो जाएगा, संधि बनेगी तत् टीका। आकृष्ट, आकृष, कृष धातु है, कर्षति बनता है, उसको अंग उस उपसर्ग पूर्वक आकृष और तह प्रत्यय आकृष्ट, त को ट हो गया। आगे का एक और उदाहरण लेते हैं, इष्ट पुष्टि षष्ठ, इसमें भी शकार है, आगे तकार है तो त को ट हो गया, इष्ट बन गया, पुष्टि को पुष्टि हो गया, और शश थ, थ था, थ को ठ हो गया, थ त थ दूसरा है वर्ण का, त वर्ग का, तो ट वर्ग का दूसरा ठ है, ट ठ, तो ठ हो गया षष्ठ। इसका अपवाद है न पदांताटो रनाम, न यहां आया जो सात में भी इसका अनुवृत्ति जाएगी, आठवें अध्याय के चौथे पाद का बयालीसवां सूत्र। पदांत जो ट वर्ग है उससे अनाम माने नाम और नवती इत्यादि जो नकार वाले शब्द है, पदांत ट वर्ग के बाद सकार या त वर्ग हो तो उसका शकार या ट वर्ग नहीं होता है, जैसे कि षट संतः, और परंतु पदांत ट वर्ग के बाद ये यहां या नाम नवती और नगरी शब्दों के रहने पर भी न का अणा नहीं होता है, न का अणा हो जाता है। जैसे षण्णाम यानी षट जमा नाम था, न त वर्ग है, षट में ट वो ट वर्ग है तो अणा हो गया दोनों को, न को भी ट को भी। तथैव षण्णवती षण्णगर्य इत्यादि। इसको और एक बार हम देख लेंगे विस्तार से। अपवाद के बाद तोषी है सूत्र, इसको भी हम देखेंगे, किंतु मध्य अवधि का टाइम हो गया है, यहीं पर हम विराम लेते हैं, अल्प विराम, उसके बाद फिर मिलते हैं।
मित्रों, हमने अल्पविराम से पहले श्चुत्व और ष्टुत्व व्यंजन संधि के जो दो भेद है उसके बारे में बात की। अष्टुत्व के बारे में अगले व्याख्यान में और थोड़ा विस्तार से मैं आपको बता दूंगा। केवल इसमें प्रवेश हो आपका और थोड़ा सरल हो जाए इसके लिए ये बात कही। और जो गंभीर अध्ययन करने वाले हैं उनके लिए तो अष्टाध्यायी पढ़ें और और ज़्यादा कई सारे अपवाद, प्रतिषेध, ये सब सारी चीज़ें आएंगी। अब हम जश्त्व और चर्त्व की बात भी अगले व्याख्यान में करेंगे। आइए अगले सेगमेंट में चलते हैं जिसमें शब्द रूप में संक्षिप्त में मैंने बता दूं आपको। ऋकारांत पुल्लिंगवाची दात्री शब्द का हमने पाठ कर चुके, जान चुके हैं, दाता दातारो दातारा, और आपके सामने है, ये आप देख लेंगे। और इसी तरह कर्तृ धात्री वक्तृ शब्द ये सारे चलेंगे। अब हम एक शब्द आज लेते हैं केवल ओकारांत गो शब्द। ये ओकारांत पुल्लिंग है और इसके रूप में केवल आपके सामने चला दूं। गौ गावौ गावः, गाम गावौ गाह, गवा गोभ्याम गोभिः, गवे गोभ्याम गोभ्या, गोह गोभ्याम गोभ्या, गोह गोभ्याम गोभ्या, गोह गवोह गवाम, षष्ठी विभक्ति के तीनों वचन में, सप्तमी में गवी, गवोह गोशु, और संबोधन में हे गौ, हे गावौ, हे गावः। इस तरह से जो भी ओकारांत शब्द पुल्लिंगवाची होंगे। लेकिन द्यौ शब्द स्त्रीलिंगवाची है, ओकारांत है, ये भी गौ की तरह चलेगा। ये ओकारांत स्त्रीलिंगवाची शब्द है, उसको द्यौ द्यावो द्यावा इस तरह से आप अभ्यास कीजिएगा। हम फिर विस्तार से और देखेंगे। दूसरे सेगमेंट में प्रवेश करते हैं कथा कौमुदी में। आज मैंने व्याघ्र पथिक कथा लिया है जो कि हितोपदेश की बड़ी प्रसिद्ध कथा है। मैंने लिखा है इयं कथा नारायण पंडित विरचितस्य हितोपदेश नामकस्य नीतिकथाग्रन्थस्य मित्रलाभ नामक खंडात् संकलिता अस्ति। ये जो कहानी है आपने अमर चित्र कथा में भी और बाद में भी कई जगह पढ़ी होगी। ये नारायण पंडित नाम के बड़े अच्छे विद्वान हुए, उन्होंने हितोपदेश ग्रंथ लिखा है, Sanskrit का बहुत प्रसिद्ध, विश्व की तमाम भाषाओं में इसका अनुवाद हुआ है। इसका एक सेगमेंट प्रकरण है मित्र लाभ, माने मित्र, फ्रेंड्स, मित्र कैसे बनाए जाए और कैसे मित्र होते हुए भी भेद करके विग्रह किया जाए, इस तरह के सारे डिटेल इसमें है। तो उसमें से ये मैंने कथा आपके सामने मैं रख रहा हूं, सुनिए। कश्चित वृद्ध व्याघ्रः स्नातः कुशहस्तः सरस्तीरे ब्रूते भो भो पान्थाः इदं सुवर्णकङ्कणं गृह्यतां गृह्यताम् इति। कोई एक बूढ़ा बाघ नहा धो के हाथ में कुश लेके, कुशा क्योंकि हमारे यहाँ भारतीय परंपरा है, कोई भी हम कार्य करते हैं, पवित्र कार्य करते हैं तो संकल्प लेते हैं, कुशा की हम अंगूठी बना के हाथ में पहनते हैं क्योंकि कुशा को पवित्र माना जाता है और पर्यावरण की दृष्टि से भी कुशा की अंगूठी पहनना अच्छा माना जाता है, क्योंकि वो ऐसी घास है जो बाकी के नेगेटिव फोर्सेस को या जो नकारात्मक वस्तु है उसका अपहार करती है, उसको दूर करती है। तो कुशहस्तः ये न हस्ते कुशागृहीता, कुशः हस्त हस्तयो यस्य सः कुशहस्त, ऐसे समास होगा, जिसके हाथ में कुशा है और स्नाता माने स्नान करके, वो बूढ़ा बाघ एक सरस तीरे, सरसः तीरे, सरस तीरे, सरोवर के किनारे पे बोल रहा था। भो भो पांथा, संबोधन में पांथा बहुवचन, अरे राहगिरो, मुसाफिरो, पथिको, इदम सुवर्ण कंकणम, उसके हाथ में कोई सोने का कंकण था, वो कह लीजिए लीजिए मैं देने को तैयार हूं। ततो लोभाकृष्टेन केनचित् पांथेन आलोचितम, ततः उसके बाद वहां से लोग गुजर रहे थे, उसमें से कोई एक ऐसा पथिक था जो लोभ में आ गया। लोभाकृष्टः लोभेन आकृष्टः लोभाकृष्टः तेन लोभाकृष्टेन, लोभ से आकृष्ट होकर केनचित, किम शब्द का तृतीय वचन, लोभाकृष्टेन भी तृतीय वचन, लोभाकृष्टेन केनचित पांथेन, तीनों में तृतीय एक वचन है। आलोचितम, लुच धातु Sanskrit में लोचते लोचेते लोचनते रूप चलता है, देखने अर्थ में है, और आंग उपसर्ग लग जाए तो आलोचते, बहुत अच्छी तरह देखना, इसलिए हिंदी में आलोचना शब्द है, क्रिटिसाइज करने को, गुण दोष का निरीक्षण करना, समीक्षा करना, उसको आलोचना बोलते हैं। और दूसरी एक बात, हमारी आंखों को लोचन कहा जाता है, लोचते जो देखती है, तो ये लोचन लुच धातु से लोचनम लोचते, इस तरह से आ उपसर्ग आलोचितम, उसने सोचा, इस अर्थ में आएगा। अब देखिए ध्वनि वही है, शब्द वही है, लेकिन केवल प्रत्यय और उपसर्ग लगने से अर्थ बदल जाता है। ये इस भाषा की विशेषता आप जानते हैं। आलोचितम विचारितम चिंतितम किम भाग्येन एतत् संभवति। बहुत भाग्य से ऐसा होता है कि कोई कहे सोने की ये चीज ले लो, किंतु अस्मिन आत्मसंदेहे प्रवृत्ति ही न विधेया। लेकिन ये बाघ का क्या भरोसा, इस, इसमें ये कभी भी हिंसा कर सकता, मार सकता है। प्रवृत्ति माने उसमें जाकर, उसके पास जाकर वो लेना, ऐसा एक्शन करना न विधेया, ऐसा काम नहीं करना चाहिए। भाग्य से इसने कंकण तो प्रपोज किया है कि दे, देना चाहता हूं, लेकिन इसमें हम कैसे विश्वास करें। यतः क्योंकि, अब जो हितोपदेश की एक शैली है कि पक्षी और पशुओं के बहाने जो नीति कहना चाहते हैं नारायण पंडित, वो श्लोक उन्होंने लिख दिया। श्लोक है अनिष्टादिष्टलाभेपि न गतिर्जायते शुभा। अनिष्टाद इष्ट लाभेपि, अनिष्ट माने जो अच्छा नहीं है, इष्ट माने जो अच्छा है, अच्छा लगे। कोई खराब चीज है उससे अच्छी चीज होने पर भी न गतिर जायते, लेकिन उसमें बात बनती नहीं है, ये मतलब है न गतिर जायते, मुहावरेदार Sanskrit है। कोई खराब चीज है अच्छी चीज हो रही है, ऐसा माने हिंसक व्याघ है, उससे सोने का कंकण मिले ये अच्छी बात है, ऐसा लगता है, लेकिन लग नहीं रहा कि ये बात बनेगी। क्यों? यत्रास्ते विष संसर्गः, जहां जहर का, विष का संसर्ग हो, विष मिला हो, अमृतम तदपि मृत्यवे, वो अमृत भी मौत के बराबर है, मृत्यु देता है, क्योंकि उसका संयोग विष के साथ है, जहर के साथ है। यानी कि अनिष्ट से इष्ट हो उसमें प्रवृत्ति नहीं करना चाहिए, ये नारायण पंडित। और ये श्लोक भी उन्होंने कहीं से उद्धृत किया है, नारायण पंडित संकलित किया है, क्योंकि हमारे नीति ग्रंथों में, रामायण में, महाभारत में और बहुत सारे काव्यों में इस तरह के सुभाषित उपदेश, मॉरल मैसेज दिए हुए हैं। तो ये पथिक सोच रहा, यतः माने क्योंकि ऐसा नीति में कहा गया है, किंतु लेकिन सर्वत्र अर्थार्जने प्रवृत्ति, लेकिन सभी जगह पैसा कमाने की बात तो है ही है, क्योंकि अगर हम अर्थ नहीं कमाएंगे, संपत्ति पैसा नहीं कमाएंगे तो काम कैसे चलेगा। तो पैसा तो कमाना, धन तो कमाना है, कंकण सोने का जो ये कंगन है ये मिलेगा तो अपना खर्चा पानी चलेगा।
लेकिन संदेह है, संदेह है एव तन निरूपयामि तावत। तो मैं सोचता हूं, यहां निरूपयामि माने सोचने अर्थ में है। संदेह तो मुझे डाउट तो हो रहा है कि बाघ पर मुझे विश्वास नहीं करना चाहिए, लेकिन फिर भी सोचता हूं शायद काम बन जाए। और प्रकाशम ब्रूते, अब वो लाउडली बोलता है। ये प्रकाशम ब्रूते नाटक की भाषा है, जैसे सोलोलोकी होता है आत्मगतम, और फिर ओपन प्रकाशम पात्र अपना स्टेज पर होता है तो मुंह थोड़ा इधर करके अपने आप से बात करता है, फिर ऑडियंस को एड्रेस करके बोलता है प्रकाशम ब्रूते, वो बाघ को एड्रेस करके कुत्र तव कंकणम, तुम्हारा वो कंगन कहाँ है बताओ। तो बाघ कहता है व्याघ्रो हस्तम प्रसार्य दर्शयति, बाघ जो है हाथ फैला के दिखाता है। अब देखिए व्याघ्रो हस्तम, ये विसर्ग संधि हुई है, व्याघ्र में विसर्ग है उसका ओ हो गया है। ये हम विसर्ग संधि देखेंगे तो आपको समझ में आ जाएगा। प्रसार्य प्र उपसर्ग पूर्वक श्री धातु से त्वा प्रत्यय उसको ल्यप प्रसार्य फैलाकर दर्शयति, दर्शयतः दर्शयन्ति दिखाता है। पांथो अवदत, ये संधि हम पढ़ चुके हैं। पांथः अवदत, पांथ का विसर्ग रु, र को उ और गुण पांथो, और अवदत का अपूर्व रूप हो गया है पांथो अवदत। अंग्रेजी के एस की तरह अवग्रह लिखा है, माने उस पांथ पथिक ने कहा या पथिक बोला, कथम मारात्मके त्वयि विश्वासः, तुम मारात्मक हो, हिंसक हो, मारने वाले हो, ऐसे त्वयि तुम में, तत्शब्द का युष्मत शब्द का सप्तमी एक वचन, तुम जो हिंसक हो तुम पर मैं विश्वास कैसे करूं। व्याघ्र उवाच, बाघ बोला, शृणुरे पांथ प्रागेव यौवन दशायाम अति दुर्वृत्ताः आसम। अब इमोशनली उसको थोड़ा सा मोटिवेट करता है बाघ कि पांथ पथिक सुन, प्रागेव बहुत पहले जब मैं जवान था, यौवन दशायाम अति दुर्वृत्ता आसम, मैं बहुत बुरा था, दुर्वृत्त माने बुरा आचरण करने वाला था। क्या किया मैंने? अनेक गो मानुषाणाम वधात, बहुत सारी गाय मार दी, बहुत सारे मनुष्यों को मैंने मार दिया। वधात माने उसका वध करने से मैं, मेरे पुत्रा, मेरे जो पुत्र थे, मृता मर गए। दाराश्च माने मेरी पत्नियां थी, बाघिने थी बहुत सारी, वो भी मर गई। वंशहीनश्चाहम, अब मैं वंशहीन हूं, मेरे कुटुंब में कोई नहीं बचा है। ततः केनचित धार्मिकेण अहम आदिष्ट। अब ये कहानी बना रहा है बाघ उसको अपनी जाल में फंसाने के लिए। ततः उसके बाद केनचित धार्मिकेण, किसी धार्मिक व्यक्ति ने, भले आदमी ने मुझे कहा, अहम आदिष्ट निर्देश दिया, दान धर्मादिकम चरतु भवान, तुम कुछ दान धर्म का आचरण करो। तदुपदेशादिदानीम अहम स्नानशीलो दाता वृद्धो गलित दंत नखदंतो कथम न विश्वास भूमि। अब उसको क्वेश्चन करता है बाघ पथिक को कि दान धर्मादिक की बात किसी ने की थी, उसके उपदेश से अब मैं स्नानशील, रोज स्नान स्नान करता हूं, दाता दान करता हूं, बूढ़ा हो गया हूं, वृद्धो गलित नखदंतः, गलित माने मेरे नख जिससे कि बाघ शिकार करता है, दांत जिससे कि शिकार को खाता है, गलित हो गए, समाप्त हो गए, गिर गए हैं और नाखून कमजोर हो गए हैं। कथम न विश्वास भूमि ही, ऐसे व्यक्ति के साथ क्यों ना कोई विश्वास करेगा। ये विश्वास भूमि शब्द पुनः मुहावरेदार Sanskrit है। भूमि आधार को बोलते हैं, भूमि पृथ्वी को बोलते हैं जिसका हमारे आधार है। विश्वास का आधार क्यों नहीं होगा? क्योंकि मैं अब ऐसा हो गया हूं। अब इसमें मुझे बहुत कुछ कहना है, समय कम है, क्योंकि केनचित धार्मिकेण या गोमानुषाणाम वधात में दाराह नित्य बहुवचन Sanskrit का शब्द है। तो इस तरह से चरतु चर धातु का लोट लकार का आ, प्रथम पुरुष एक वचन रूप है, इत्यादि व्याकरण की बहुत सारी बातें हैं, समय के अभाव में मैं आगे चल रहा हूं। तो इस तरह से बाघ ने अपनी बात उस पथिक को, राहगीर को कह के उसको कन्विंस कर दिया कि मैं तुम्हें मारूंगा नहीं, मैं बाघ हूं, हिंसात्मक मेरी प्रवृत्ति है, लेकिन फिर भी बूढ़ा हो गया हूं, इसीलिए मैं दान कर रहा हूं। मयाच धर्मशास्त्राणि पठितानि, बाघ कहता है मैंने धर्मशास्त्र पढ़े हैं, शृणु, अब उसको विश्वास दिलाता है। क्या धर्म? ये महाभारत का श्लोक है। दरिद्रान भर कौन्तेय मा प्रयच्छेश्वरे धनम व्याधितस्यौषधम पथ्यम नीरूजस्य किमौषधेः। बाघ नीति की बात उस राहगीर को कहता है, हे कौन्तेय, हे कुंती पुत्र, युधिष्ठिर का उपदेश देते हैं युधिष्ठिर को महाभारत में, दरिद्रान जो धनहीन है, जो साधन संपन्न नहीं है, विपन्न है, उनको भर माने उसको दान करो, दो, भरण करो उसका। मां प्रयच्छ ईश्वरे धनम, जो ईश्वर है, जो समृद्ध है, जो सशक्त है, उनको धनम मां प्रयच्छ, उसको धन देने की जरूरत नहीं है, जो जरूरतमंद है उसको धन दो। व्याधितस्य औषधम पथ्यम, जो व्याधित माने बीमार है उसको औषधम दवा, वो उसका पथ्य है, उसका निदान है, जो बीमार को दवा देनी चाहिए। निरूजस्य किम औषधे, जो निरूज है, निरोगी है, स्वस्थ है, उसको दवाई देने की क्या जरूरत है। ये नीति का श्लोक कहा बाघ ने। अन्यच्च, एक और श्लोक बाघ पढ़ता है, दातव्यमिति यद्दानम दीयतेनुपकारिणे देशे काले च पात्रे च तद्दानम सात्विकम स्मृतम या सात्विकम विदु। ये श्रीमद् भगवत गीता का श्लोक है। दान तीन प्रकार के गीता में बताए हैं, सात्विक दान, राजसिक दान, तामसिक दान। तो दातव्यमिति यद्दानम दीयते अनुपकारिणे, ये हम जिसको दे रहे हैं वो वापस देगा या उससे कुछ लाभ होगा, ये बिना सोचे जो दिया जाता है, देश माने जगह, काल माने समय, पात्र माने योग्य व्यक्ति, तद्दानम सात्विकम, उस दान को सात्विक श्रेष्ठ दान कहते हैं। तदत्र सरसी स्नात्वा सुवर्ण कंकणम गृहाण। तो अब तुम, राहगीर को बाघ कहता है, सरसी, सरस शब्द का सप्तमी एक वचन, इस सरोवर में स्नात्वा माने स्नान करके सुवर्ण कंकणम गृहाण, ये सोने का कंकण है वो ले लो। ततो यावदसु तद्वचः प्रतीतो लोभात् सरः स्नातुम प्रविशति। उसकी बात से, तद्वचः माने उसके वचन से, प्रतीत विश्वास, विश्वस्त होकर लोभ से सरः स्नातुम प्रविशति, सरोवर में स्नान करने को जैसे वो अंदर प्रवेश करता है, घुसता है, तावत उसी समय महापंके निमग्न, वहां कीचड़ था, महापंक माने बहुत गहरा कीचड़ था, निमग्न डूब जाता है यानी नीचे धस जाता है, पलायितुम अक्षमः, वहां से निकल नहीं पाता है, बाहर नहीं निकल सकता है, भाग नहीं सकता है। पंके पतितम दृष्ट्वा व्याघ्रो अवदत्, उस पंक में कीचड़ में फंसे हुए उस राहगीर को देखकर बाघ बोला, आहा महापंके पतितोसी, अरे भैया तुम तो कीचड़ में फंस गए हो, गहरे कीचड़ में फंस गए हो। अतस्त्वामहम उत्थापयामि, अतस्त्वाम अहम, अतः त्वाम अहम, इसलिए मैं तुम्हें उत्थापयामि, उठाता हूं। इत्युक्त्वा, इति उक्त्वा, इत्युक्त्वा, यण संधि हो गई है। इत्युक्त्वा ऐसा कहकर शनैः शनैः उपगम्य, धीरे धीरे वो बाघ उसके पास जाकर तेन व्याघ्रेण धृतः, उस बाघ ने उसको पकड़ा, दबोचा, सह पांथो अचिंतयत। अब वो राहगीर सोचता है, अवशेन्द्रिय चित्तानाम इति हस्ति स्नानमिव क्रिया दुर्भगाभरण प्रायो ज्ञानम भारः क्रियाम विना। जिसकी अपनी इंद्रियां अवश है, कंट्रोल में नहीं है, उनका कोई भी कार्य हाथी के स्नान के बराबर होता है। हाथी नहाता है पानी में, बाहर आकर सूंड से खूब अपनी पर मिट्टी डालता है, जैसा होता वैसे ही हो जाता है। ज्ञान है लेकिन उस ज्ञान को आचरण में नहीं लाते हैं, तो वो ज्ञान कैसा है? दुर्भगाभरण प्रायो, वो केवल भार है। ज्ञानम भारः क्रियाम विना, अगर आचरण में नहीं है वो ज्ञान लाया जाता है तो वो ज्ञान केवल भार है। जैसे कोई जो दुर्भग है माने बहुत स्वरूप नहीं है, और आभरण माने वो ऑर्नामेंट, आभूषण पहन ले, तो वो आभूषण से उसकी शोभा नहीं होती है, वो बोझा लगता है, अच्छा नहीं लगता है। तो इस तरह से मेरे को ज्ञान था, फिर भी मैं लोभ से आकृष्ट होकर ऐसा इति चिंतयन एव असौ व्याघ्रेण मारितः खादितश्च। वो सोच ही रहा था, इतने में बाघ ने उसको मारा और खा लिया। अब इस कथा का जो मॉरल संदेश है, नैतिक संदेश, वो नारायण पंडित कहते हैं, अथ उच्यते, कहा जाता है, कंकणस्य तु लोभेन मग्नः पंके सुदुस्तरे। कंकण के लोभ से पंक में, कीचड़ में, जो बहुत जिससे निकला ना जा सकता था, वो मग्न हो गया। वृद्ध व्याघ्रेण संप्राप्त, बूढ़े व्याघ ने उसको दबोच लिया, पा लिया। पथिकः स मृतो यथा, जैसे वो पथिक मर गया। इसीलिए लोभ नहीं करना चाहिए और अपने ज्ञान को आचरण में लाना चाहिए। ये नैतिक संदेश। अनया कथया वयम एतद अवगन्तुं शक्नुमः यत् अस्माभिः लोभात् परिहारः कर्तव्यः। अपि च यत्किमपि ज्ञानम् अस्ति अस्माकं पार्श्वे, तस्य ज्ञानस्य कार्यान्वयनं, व्यवहारे तस्य आचरणं विधेयम् इति अस्ति अस्य संदेशः। अपि च उक्तमस्ति, शास्त्राण्यधीत्यापि भवन्ति मूर्खा यस्तु क्रियावान पुरुषः स विद्वान। इसके साथ ही हमारा ये सेगमेंट पूरा हुआ। तीसरा सेगमेंट है संभाषण अभ्यास, प्रैक्टिस ऑफ स्पोकन Sanskrit. आइए पहले कुछ वाक्य हमने जो किए थे उसकी पुनरावृत्ति और फिर नए वाक्यों को। भवान तो उक्तवान यत् तत् भवतः समीपे नास्ति। आपने तो कहा था कि वो आपके पास नहीं है। You said that you did not have it. उसके लिए Sanskrit में कहेंगे भवान, भवान आदरवाचक है, उक्तवान। और इसके लिए मैंने आपको कहा था अगर कोई महिला है तो वो कहेगी, उसके लिए हम कहेंगे भवती तु उक्तवती यत् तत् भवतः पुल्लिंग में भवत्याः समीपे नास्ति इति। 105वां वाक्य, पूर्वमेव आगंतव्यम आसीत, पहले ही आना चाहिए था, इसके लिए यह वाक्य प्रयोग है। पूर्वमेव आगंतव्यम, आपको पहले आना चाहिए था। It should have been come earlier. मया न दातव्यम आसीत, मुझे नहीं देना चाहिए था, इस अर्थ में, चाहिए अर्थ में तव्यत प्रत्यय, अनियर प्रत्यय होते हैं, दातव्यम, आगंतव्यम, पठितव्यम, इस तरह से। I should not have given it, मुझे नहीं देना चाहिए था। अब सुंदरम करणीयम आसीत, अच्छा करना चाहिए था। It should have been done well. यदि इच्छति तर्हि स्वीकरोतु, अगर आप चाहते हैं तो लीजिए, ऐसा कहना चाहते हैं। You can have it if you so desire. यदि समयः अस्ति तर्हि कृपया आगच्छतु मया सह, यदि आपके पास समय है अगर तो आप मेरे साथ आइए, ये कहना है, है ना। If you have time please come with me, तो यदि समय अस्ति तर्हि कृपया आगच्छतु मया सह। इन वाक्यों का हम अभ्यास कर चुके थे। अब नए वाक्य है, यथा भवान आदिशति तथा करोमि।
आप जैसा आदेश करेंगे मैं वैसा ही करूंगा। I will do as per your instructions. यथा भवान आदिशति। और इसी को स्त्रीलिंगवाची शब्द के लिए यथा भवती आदिशति तथा करोमि, जैसा आप कहें। पश्यामि किम साध्यम, देखता हूं क्या हो सकता है। कोई कुछ कहें और कहना है कि देखता हूं क्या कर सकता हूं। Let me see what is possible. पश्यामि किम साध्यम, किम संभवम, किम शक्यम, ये सब विकल्प है। यदा सः आगमिष्यति तदा सूचयिष्यामि, कोई कहते हैं आप उनको बता दीजिएगा। यदा सः आग-, आगमिष्यति, लिट लकार गम धातु का आगमिष्य, जब वो आएगा तदा सूचयिष्यामि, सूच का सूचयिष्यामि, जब वह आएगा तब मैं सूचित करूंगा। I will inform him when he comes. Sanskrit में हमने आगमिष्यति सूचयिष्यामि दोनों में भविष्यत काल का प्रयोग किया है, वर्तमान का भी प्रयोग कर सकते हैं। मौनमेव उचितम, चुप रहना ही अच्छा है, भलाई है, चुप रहने में ही भलाई है। It is better to keep silence. मौनमेव उचितम। तद विषये अहम किमपि न वदामि, उसके बारे में मैं कुछ नहीं बोलूंगा। तो वदामि वर्तमान काल Sanskrit का है, लेकिन हिंदी में आपने या अंग्रेजी में I will not speak anything about future tense प्रयोग किया, लेकिन आप जैसे मैंने कहा था वर्तमान सामीप्य वर्तमान वदवा, जब वर्तमान समीप हो तो भूत की या भविष्य की बात को भी वर्तमान में हम कह सकते हैं। विचिन्त्य एव वक्तव्यम, सोचकर ही बोलना चाहिए। चिंतयति चिंतयित्वा वि उपसर्ग लगा दिया तो त्वा को ल्यप, विचिन्त्य एव वक्तव्यम, वच धातु को अनियर प्रत्यय वक्तव्यम। One should think first and then speak. विचिन्त्य एव वक्तव्यम। तर्हि समीचीनम, तब तो ठीक है, then it is proper. एवं चेत कथम, बातचीत जब करते हैं तो ऐसा हो तो कैसा रहेगा, how about this, तो एवं चेत कथम कृपया माम स्मारयतु या कृपया माम किंचित स्मारयतु, प्लीज रिमाइंड मी, या मुझे जरा याद दिलाना, तो इसके लिए कृपया माम स्मारयतु या किंचित स्मारयतु। आगे के तीन वाक्य हैं। तम अहम सम्यक जानामि, उसे मैं अच्छी तरह जानता हूं, I know him very well. तम तत्शब्द का कर्म का द्वितीय विभक्ति का एक वचन का, तम अहम प्रथम पुरुष, अ, उत्तम पुरुष एक वचन, अहम सम्यक जानामि, अहम के कारण जानामि, जानाति जानासि जाना जानन्ति और उत्तम पुरुष एक वचन में जानामि, तम अहम सम्यक जानामि, उसे मैं अच्छी तरह जानता हूं, I know him very well. तदानीमेव उक्तवान खलु, तभी मैंने कह दिया था ना, I spoke only at that time, तो उस अभिव्यक्ति के लिए तदानीमेव उक्तवान खलु, ये खलु अव्यय है और अव्यय माने जिसका सदृशम त्रिषु लिंगेषु सर्वासु च विभक्तिषु यन्न वेति तदव्ययम, आपको मैंने कहा था वचने च सर्वेषु। तो खलु का मतलब एक एक्सप्रेशन के लिए इसको प्रयोग, नाम, खलु, भवतु, अस्तु, ये शब्द, अ, अभिव्यक्ति के लिए प्रयोग किए जाते हैं बोलचाल में, लिखने में।
कदा उक्तवान भो, when did you से, कब कहा? तो ये भो संबोधनवाची है, लेकिन अभिव्यक्ति कदा उक्तवान भो, अरे मैंने कब कहा, इस अभिव्यक्ति के लिए बोलचाल की Sanskrit में एतानि वाक्यानि वयम अभ्यस्य प्रयोक्तुम शक्नुमः। अब अंतिम हमारा जो खंड है गीताभ्यासेन सह Sanskrit पठनम। हमने ये तीन श्लोक एक साथ लिए थे, इसकी काफी लंबी तीन चार व्याख्यानों में इसकी व्याख्या भी की, अभी और भी व्याख्या है लेकिन हम इसको हम संक्षेप में अत्र शूरा महेश्वासा, जिसमें दुर्योधन गुरु द्रोण को कहते हैं कि पांडवों की सेना में इतने सारे लोग हैं, सौभद्र द्रौपदी, द्रौपदी के बेटे हैं, सुभद्रा का बेटा अभिमन्यु है, महारथा, और महारथी कौन है इसका लक्षण भी हमने पिछले व्याख्यान में कहा था। अब हम दो श्लोक एक साथ जो है लेते हैं, सातवां और आठवां। अस्माकं तु विशिष्टाये तान्निबोध द्विजोत्तम नायका मम सैन्यस्य संज्ञार्थं तान् ब्रवीमि ते। भवान् भीष्मश्च कर्णश्च कृपश्च समितिञ्जयः अश्वत्थामा विकर्णश्च सोमदत्तिस्तथैव च। अब इसका अर्थ मैं आगे बताऊंगा, पहले हम इसके बारे में जो एक्सरसाइज है उसके हिसाब से देखते हैं कि संधि विच्छेद कर लेते हैं। पहले जैसे मैंने बोला वो संधि वाले श्लोक थे, अब आपके सामने ये रेड कलर में संधि वाले, अब ब्लैक में संधि विच्छेद कहां कहां किया है। अस्माकम तु विशिष्टाः, यहां विसर्ग विशिष्टा में आ गया, ये तान निबोध, तान निबोध इकट्ठा कर दिया था। द्विजोत्तम नायकाः मम सैन्यस्य संज्ञार्थं तान ब्रवीमि ते। भवान भीष्मश्च, भीष्म का विसर्ग और च की संधि थी, कर्णश्च, कर्ण का विसर्ग और च की संधि थी, कृपश्च यहां भी संधि थी, समितिंजय, समितिंजय लिखा है तो वो ती में जो अनुस्वार है उसका यह भी आप लिख, विकल्प से ये होता है, ये भी हम चर्त में आगे देखेंगे तो अनुस्वार भी लिख सकते हैं और यह भी लिख सकते हैं, समितिंजय, समितिंजय ऐसे लिखेंगे। अश्वत्थामा विकर्ण च, विकर्ण और च में संधि थी, सोमदत्ती, सोमदत्त का बेटा सोमदत्ती, तथा एव च, तथैव च में भी संधि, इतनी संधि थी जिसके लिए हमने अभ्यास संधि विच्छेदान कृत्वा समासानाम पदानि च दर्शयित्वा, समाज क्या है इसमें ये हम दिखाएंगे, और इसमें हम इसको कौन कौन से क्रियापद है, क्रिया विशेषण है और धातु साधित कर्तृपद कर्मपद कौन से हैं वो मैं आपको बताने जा रहा हूं। सुनिए, द्विजोत्तमा, हे द्विजोत्तमा, द्विज किसको कहते हैं उसको डिटेल में मैं आपको बताऊंगा। यहां द्विज माने ब्राह्मण, और ब्राह्मणों में उत्तम गुरु द्रोण, उसको दुर्योधन कहता है। अस्माकम माने हमारे, ये विशिष्टा जो विशेष, मम सैन्यस्य नायका, मेरे सेना के जो नायक, लीडर, कमांडर, संति, ये अध्याहार करेंगे। तान उनको, ते माने आपके संज्ञार्थम, आपके संज्ञान के लिए, आपके ज्ञान के लिए, जस्ट फॉर your information, ब्रवीमि मैं कहता हूं, तान निबोध, उसको सुनिए, इति वाक्यम। ये पूरा क्योंकि पद्य में है तो वाक्य में कैसे, ये दूसरी एक्सरसाइज में किया। अब ये अस्माकं विशिष्टाः मम सैन्यस्य नायकाः सन्ति, गौण वाक्यांश है, ये मुख्य वाक्य नहीं है। अत्र अध्याहृतम अकर्मकम क्रियापदम सन्ति, ये सन्ति क्रियापद अकर्मक है और हम इसका अध्याहार माने मान लिया है, जैसे गणित में मानते हैं। और कर्तृपद क्या है, ये ये यत शब्द का बहुवचन का, जो मम सैन्य नायकाः सन्ति तेषां नामानि अहं ब्रवीमि तान निबोध, उनको आप सुनिए। ये पूरक अस्माकं विशिष्टा मम सैन्यस्य नायकाः च, ये पूरक पद कहा जाएगा। अब अगली, तान ते संज्ञार्थम अहम ब्रवीमि, खाली ब्रवीमि है, ब्रैकेट में अहम माने अहम का अध्याहार किया, इति प्रधान गौण वाक्यांश बोला, प्रधान वाक्य यह है, तान ते संज्ञार्थम अहम ब्रवीमि। क्रियापदम ब्रवीमि है, एतत् क्रियापदम वर्तमान काले उत्तम पुरुषीयम ब्रवीमि, अतः अध्याहृतम कर्तृपदम अहम, कर्मपदम तान निबोध, ये कर्म है, तान त्वम निबोध इति प्रधान वाक्यांश हो जाएगा। क्रियापदम निबोध, बुध धातु का लोट लकार का मध्यम पुरुष एक वचन निबोध, एतत् क्रियापदम आज्ञार्थे मध्यम पुरुषीयम, अतः अध्याहृतम कर्तृपदम त्वम, कर्मपदम तान। इसी तरह से के के अस्माकं विशिष्टा मम सैन्यस्य नायका भवान भीष्मः कर्णः कृपः समितिंजयः अश्वत्थामा विकर्णः सोमदत्तिः, इनका सबका अपनी सेना की बात दुर्योधन ने कही, पहले पांडवों की सेना की बात कही गुरु द्रोण को, और इन दो श्लोक में अपने जो सैन्य नायक है उनकी सबकी बात करते हैं। और इसके बाद जो भी हमारी एक्सरसाइज है उसको हम आगे लेंगे अगले व्याख्यान में। आज के व्याख्यान का समय यहीं पर पूरा हो रहा है। धन्यवाद।
और इसी के साथ हम धन्यवाद करना चाहेंगे Dr. Baldevanand Sagar का। मित्रों, हम यही उम्मीद करते हैं कि आपके लिए हम जो भी लेक्चर्स आयोजित करते हैं या इस सीरीज से संबंधित जो भी लेक्चर्स आयोजित किए हैं, आप सभी उनसे लाभ उठा रहे हैं। और यही बताना चाहेंगे कि आप सभी के लिए इन लेक्चर्स को हम यूट्यूब पर अपलोड कर रहे हैं। आप इन लेक्चर्स को देखें और उसके बाद अपनी प्रतिक्रियाएँ, अपने सुझाव या फिर अपने प्रश्न हमारे साथ साझा कर सकते हैं। हमारी ईमेल आईडी है info dot C C at the rate N I Dot in. तो मित्रों, आप सभी से फिर मुलाकात होगी और इस सीरीज़ के अंतर्गत, इस श्रृंखला के अंतर्गत हम और वार्तालाप करेंगे और Sanskrit व्याकरण को जानने और समझने की कोशिश करेंगे। तो इसी के साथ आप सभी को नमस्कार और डॉक्टर सागर आपका बहुत बहुत धन्यवाद।